मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने शिक्षक बहाली को लेकर एक बयान के ज़रिए ये साफ़ कर दिया है कि जल्दी बिहार में शिक्षकों की भर्ती होनी है। बड़े पैमाने पर ये बहाली होगी। साथ ही राज्य की लड़कियों और बच्चियों को पढ़ाने और आगे बढ़ाने को लेकर भी नीतीश कुमार ने ढेर सारी बातें कही हैं। आने वाले समय में शिक्षा का स्तर ऊंचाइयों को छुएगा, उसका भी ज़िक्र किया गया है। साथ ही शिक्षक बहाली को लेकर क्या कुछ नीतीश कुमार ने कहा है, आपको हम आगे खबर में बताएँगे, क्योंकि कुछ ही दिन पहले शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर ने भी आने वाले महीने में शिक्षकों की भर्ती को लेकर जरूरी बातें कही थी। बताते हैं पूरी खबर आपको क्या है, इस बार नीतीश कुमार ने शिक्षकों के लिए क्या बयान दिया है जो कि काफी ज्यादा महत्वपूर्ण माना जा रहा है। बाकी अब नमस्कार, आप जनता जंक्शन देख रहे हैं और मैं आपके साथ वंदना पांडे। महागठबंधन सरकार के द्वारा किया गया 10 लाख नौकरी का वादा पूरा किए जाने की तैयारी जारी है। 10 लाख नौकरी पर ट्वीट करते हुए इस वादे पर जल्दी खरे उतरने को कहने वाले शिक्षा मंत्री के बाद अब मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बड़ा ऐलान कर दिया है। 10 लाख में से करीब 3 लाख लोग सिर्फ शिक्षा के क्षेत्र में बहाल होने वाले हैं। सातवें चरण की बहाली जल्द ही शुरू होनी है, जिसके नियमावली पर शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर ने हस्ताक्षर भी कर दिया है। खुद ट्वीट कर इसकी जानकारी भी दी गई थी। आपको हम बता दें कि बिहार सरकार इस साल लाखों लोगों को नौकरी देने का प्लान तैयार कर चुकी है, जिसके तहत अब जल्द ही सातवें चरण की शिक्षकों की बहाली होनी है, शिक्षक नियुक्त किए जाएँगे। इसी मामले पर लोगों को आश्वासन देते हुए बिहार में होने वाली शिक्षक बहाली को लेकर cm Nitish Kumar ने भी अब बड़ा ऐलान किया है। ये जानकारी दी है कि जल्द ही बड़े पैमाने पर शिक्षकों की भर्तियां होंगी। इतना ही नहीं बल्कि मुख्यमंत्री ने बिहार के लोगों को अपने घर की बेटियों को, छोटी-छोटी बच्चियों को पढ़ाने का भी अनुरोध किया है। उनसे ये खास आवेदन किया गया है, निवेदन किया गया है कि बच्चियों को पढ़ाया जाए। अगर लड़कियां पढ़ेंगी, आगे बढ़ेंगी तो राज्य की भी उन्नति होगी। साथ ही सरकार के द्वारा लड़कियों को साइकिल और पोशाक देने की योजना पर भी नीतीश कुमार ने अपनी टिप्पणी दी है। कहा है कि ये सभी योजनाएं लड़कियों के लिए चलाए जा रहे हैं, जिससे कि बिहार की बेटियां बढ़ चढ़कर पढ़ाई करने स्कूल जाएं, आगे बढ़ें और बिहार भी आगे बढ़े। शिक्षा से वंचित लड़कियां ना रहें, इसीलिए कई योजनाएं चलाई जाती हैं। बाकी बिहार में 22,000 स्कूलों के निर्माण की बात करते हुए नीतीश कुमार ने बिहार में बड़े पैमाने पर शिक्षकों की भर्ती को लेकर भी ऐलान कर दिया है। जी हाँ, और बताया है कि जल्द ही बिहार में शिक्षकों की भर्ती होनी है। शिक्षक बहाली को लेकर कई बार शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर ने भी कहा है कि अप्रैल महीने तक शिक्षकों की बहाली हो जाएगी। लेकिन इस बार मुख्यमंत्री ने कहा है कि शिक्षा के क्षेत्र में राज्य सरकार अपनी ओर से काफी ज्यादा काम कर रही है, स्कूल बना रही है, तो फिर शिक्षकों की जरूरत भी है। बड़ी संख्या में शिक्षकों की बहाली जल्द ही राज्य में की जाएगी। बाकी शिक्षक बहाली के साथ ही राज्य में स्कूल कॉलेज भी बनाए जा रहे हैं। इंजीनियरिंग कॉलेज, मेडिकल कॉलेज सभी जिलों में खोले जा रहे हैं, उस पर भी अब लगातार काम किया जा रहा है। ये सारी बातें मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने श्री कृष्ण मेमोरियल हॉल में आयोजित राम लखन सिंह यादव स्मृति समारोह में कही है। कार्यक्रम के दौरान नीतीश कुमार ने राम लखन बाबू को याद करते हुए उनकी अच्छाइयां भी बताई है। बताया है कि कैसे वो अपने हित में नहीं बल्कि हमेशा से समाज के हित में काम करते आए हैं। कोई भी आपस में झगड़ा मारपीट ना करे, प्रेम और भाईचारा के साथ समाज को आगे बढ़ाने को कहते रहे हैं। सभी को मिलजुल कर रहने की आग्रह करने वाले राम लखन बाबू के बारे में बताते हुए नीतीश कुमार ने राज्य की बच्चियों और राज्य की महिलाओं को आगे बढ़ाने, उन्हें पढ़ाने के लिए भी प्रेरित किया है। राम लखन सिंह यादव के द्वारा बनाए गए कॉलेज और स्कूलों का जिक्र करते हुए पटना, पालीगंज, बख्तियारपुर, गया, जहानाबाद, औरंगाबाद सहित कई जगहों में बनाए गए कॉलेज का भी जिक्र किया गया है। नई पीढ़ी को राम लखन सिंह के बारे में जानकारी देते हुए cm Nitish Kumar ने अपने संबोधन से पहले स्वर्गीय राम लखन सिंह यादव के तस्वीर पर पुष्प चढ़ाकर अपनी श्रद्धांजलि भी अर्पित की। इसके साथ ही स्वर्गीय राम लखन सिंह यादव की जयंती को राज्य में समारोह के रूप में अब से मनाया जाएगा, उसका भी ऐलान किया है। और अब जल्द ही पटना में राम लखन सिंह यादव कॉलेज परिसर में उनकी मूर्ति भी लगाई जाएगी, इसका भी जिक्र किया है। इस पर जल्द ही अब काम शुरू हो जाएगा। तो एक तरफ जहां शिक्षक बहाली के लिए अभ्यर्थियों के द्वारा लगातार आंदोलन किया जाते रहा है, अभ्यर्थियों के हमेशा से मांग रही है कि सातवें चरण की बहाली जल्द से जल्द बिहार में शुरू हो जाए, तो वहीं अब शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर के बाद अब मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने भी सातवें चरण की बहाली को लेकर अप्रैल महीने में बहाली प्रक्रिया पर शिक्षा मंत्री द्वारा दिए गए बयान को कहीं ना कहीं अब सही साबित करते हुए नजर आ रहे हैं। इनके बयान से अब लग रहा है कि जल्दी बिहार में सातवें चरण की शिक्षक बहाली शुरू हो जाएगी। बाकी अब आगे बहाली प्रक्रिया से जुड़ी कोई भी अपडेट आती है तो आपको हम वो जरूर बताएंगे। तब तक आप अपनी प्रतिक्रिया इस पूरी खबर को लेकर कमेंट सेक्शन में साझा कर सकते हैं। वीडियो को शेयर कीजिए और बाकी अन्य खबरों के लिए बने रहें Janta Junction के साथ। कैमरे के पीछे थे विशाल और मैं थी आपके साथ वंदना। धन्यवाद।